खबर देखिया आपको बता देश के लगी पुरी हिंसा का मामला जहाँ पर आशिश मिश्टा की जमानत को चुनौती देने वाली याजका पर सुप्रीम कोर्ट में सुर्वाई यूपी सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में हलफ नामा दाखिल किया है गवापर हमले और धमकी का आरोप गलत है यूपी सरकार ने हलफ नामा दाखिल करके बताया है कि जो गवाओं को धमकी देने का और हमले का आरोप लगाया जाना वो सरासर गलत है मामले अब तक 98 गवाहों को सुरक्षा दी गई है यूपी सरकार ने कहा है पुलिस सभी गवाहों से संपर्क करती है ये भी यूपी सरकार ने अपने हलफ नामे में कहा है तो बड़ी ख़बर है और इसी के साथ यूपी सरकार का हलफ नामा भी आवैस हमारे समधाता जूर चुनौती थी उसको लेकर यूपे सरकार का हलफ नामा क्या बता रहा है। चुनौती नामा क्या बता रहा है। चुनौती नामा क्या बता रहा है। आर रहा है।